बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वाई रिवीजन, हमें Revision की जरूरत क्यों पड़ती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि हमें दोहराने की आवश्यकता क्यों पड़ती है। दोस्तों, हमारा दिमाग, कल मैंने आपको बताया था कि इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है बहुत लेजी होता है। अगर आपने कल की क्लास नहीं देखी तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, कल जो मैंने एक बजे लाइव ली है इसी channel ias with ojaank sir पे, उस क्लास को देखें। मैं यहाँ पे कहूंगा अपनी टीम से कि डिस्क्रिप्शन में लिंक भी जरूर शेयर कर दें ताकि बच्चे जो, जो कल नहीं जुड़ पाए वो आज जरूर देखें। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि हमारा दिमाग जो होता है वो बेसिकली एक लेजी टेंडेंसी को फॉलो करता है, वो अपनी एनर्जी को सेव करता है। इसीलिए कल वो क्या होता है, आपके सामने बहुत ढेर सारे वो तिलिस्म बनाता है, वो बहुत ही अलग एक दुनिया बनाता है। तो वहां पे क्या होता है कि आपको लगता है अरे यार मुझे आगे आगे पढ़ना चाहिए, मुझे भी अच्छा लगता है, अरे यार दो सौ पेज की किताब है, इस हफ्ते मुझे पढ़ लेनी, तो आज बीस पेज पढ़ लिया, कल चालीस हो जाए। लेकिन होता क्या है कि वो आपको हमेशा जो होता है शॉर्ट टर्म मेमोरी में डाल के रखना चाहता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म मेमोरी में उसको लोड पड़ेगा, ठीक है। तो वो क्या होता है, वो केवल कहता है कि आप पढ़ो आगे बढ़ो, पढ़ो आगे बढ़ो, और पीछे की चीजों को, वो डाटा को, इंफॉर्मेशन को भूल जाता है। तो इस तरह से क्या होता है कि वो चाहता है कि कम से कम प्रोसेसिंग में हमारा काम हो जाए, राइट। ये सिंपल उसका जो दिमाग की एक टेंडेंसी होती है। तो ब्रेन का जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है बहुत लेजी, बहुत सुस्त होता है इस मामले में। हमारा दिमाग का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, जो इन्फॉर्मेशन आप चाहते हो कि मैंने जो सब्जेक्ट पढ़ा वो मुझे याद आ जाए, जो मैंने पढ़ा उसका मैं एनालिसिस कर लूं। कितने लोग ये चाहते हैं कि मैं जो चीज पढ़ रहा हूं उसको मैं देर तक याद कर लूं, या मैं जो चीज पढ़ रहा हूं उसका मैं एनालिसिस कर लूं, या जो चीजें हम देख रहे हैं उसको हम किस तरह से आगे लेके जा सकते हैं। तो इस तरह सारी चीजों में कितने लोग ये चाहते हैं कि मैं देर तक उसको याद रख सकूं, उस पर आंसर राइटिंग कर सकूं, उस पर जो है मैं उसको एनालिसिस कर सकूं, उसको किसी और कॉन्सेप्ट से इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच के साथ जोड़ सकूं। कितने लोगों की ये चाहत है, राइट। ये बेसिक फंडामेंटल जितने भी, अगर आप ये चाहते हो कि ये फंक्शन मेरे दिमाग में हो, तो ये इसका बेसिक यूनिट हमारी न्यूरॉन होती है। न्यूरॉन हमारे दिमाग की जो डाटा प्रोसेसिंग होती है उसकी बेसिक यूनिट होती है, ठीक है। बेसिक इसी के माध्यम से ये काम करता है। जैसे हमारे आ, कोई भी कंप्यूटर है तो उसमें बेसिकली जो है वो जो हमारा आ, आ, प्रोसेसर होता है वो इसका काम करता है। तो यहां पर जो है न्यूरॉन इसका प्रोसेसर होता है। अब न्यूरॉन के साथ क्या दिक्कत होती है कि एक न्यूरॉन किसी दूसरे न्यूरॉन से हजारों तरीके से जुड़ जाता है। आप कोई भी इंफॉर्मेशन मांगते हो, इसीलिए वो क्या होता है तुरंत आप देखो कि कहां से कहां आपको लेके चला जाता है। तो एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से, मान लो न्यूरॉन वन है और न्यूरॉन टू है, तो ये कई तरीके से जुड़ते हैं, और जो जुड़ने का इनका तरीका होता है उसको इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ कहते हैं, राइट, इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ कहते हैं। अच्छा, दिमाग की बेसिक टेंडेंसी को मत भूलिए, भूलिएगा, क्योंकि ये जो दिमाग की बेसिक टेंडेंसी है वो बेसिकली ये लेजी है, यानी ये शॉर्टेस्ट तरीका ढूंढना चाहता है। ये सोचता है कि कौन सा ऐसा तरीका है जिससे हम कम से कम एनर्जी में अपना काम कर सकें, राइट। तो होता क्या है कि जब कोई आप इंफॉर्मेशन, आपने कुछ आज पढ़ाई की, कोई इंफॉर्मेशन आपने अपने ब्रेन के अंदर डाल दिया, तो वो क्या काम करेगा, एक तो पहली बात आपका अस्सी परसेंट हिस्सा जो है वो चौबीस घंटे के अंदर आपकी पढ़ी गई चीज का अस्सी परसेंट हिस्सा वो दिमाग से डिलीट करने की कोशिश करेगा, वो शॉर्ट टर्म मेमोरी में डाल के उसको डिलीट मार देगा, ठीक है, कि भैया इसकी धुंधली धुंधली याद रहे क्योंकि लोड ना पड़े।
दूसरा दिक्कत ये होता है कि इसको इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ चाहिए होता है। तो ये क्या होता है, एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से हजारों तरीके से जुड़ सकता है। जैसे एक जगह से दूसरी जगह जाने के कई तरीके हो सकते हैं, लेकिन अगर आप स्मार्ट हो, कहीं पर बहुत परिचित करते हो, तो आपको गलियों के बीच का रास्ता भी पता होता है, जो सबसे आसानी से पगडंडी गली यहां से निकाल के आपको पहुंचा देता है। तो जो स्मार्ट लोग होते हैं वो पगडंडी और गलियां जानते हैं। तो ये क्या होता है, दिमाग भी ढूंढता है कि सबसे शॉर्टेस्ट जो इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ है वो क्या हो सकता है। अब दो रिक्वायरमेंट है, एक तो ये अपनी एनर्जी बचाना चाहता है, दूसरा इसको शॉर्टेस्ट जो है वो इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ चाहिए। ठीक है, तो इस दोनों चीजों की तैयारी हो पाती है Revision से। Revision का मतलब होता है कि आप किसी न्यूरल पाथ पर बार बार जा रहे हो और इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ सेट होता चला जा रहा है। तो दिमाग जो होता है वो क्या होता है, वो मान लो एक जो उसका डेंड्राइट है, न्यूरॉन एक दूसरे से जो जुड़ते हैं, तो वो बार बार अलग अलग नोट्स पे सर्च नहीं करना चाहता है कि इससे मिले फिर दूसरे से मिले तीसरे से मिले, नहीं। उसको बार बार जब वो आप इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ आप रिवाइज करते हो, किसी चीज को बार बार याद करते हो, तो बार बार वो उसी पाथ पर आता जाता है। तो जाने से क्या होता है, उसको रास्ता याद हो जाता है, यार ये जो इतिहास की इंफॉर्मेशन मांग रहा है, मैथ्स की इंफॉर्मेशन मांग रहा है, ये इस न्यूरल पाथ पर है, इस न्यूरल पाथ पे। इसीलिए आपने देखा होगा कि बचपन में हमें बार बार एबीसीडी पढ़ाई जाती है, लिखाई जाती है, पोएम याद कराई। आज भी हमें वो सारी चीजें याद है, आज हम उसके बारे में सोचते नहीं है, क्योंकि हमने जिन चीजों की प्रैक्टिस, कोई मान लीजिए ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, बचपन में हमने हजारों बार सुना होगा, बोला होगा, आज तक कितनी बार बोलते चले आए हैं, बच्चों को भी सिखाते हैं, तो हमें वो बिल्कुल ब्रेन में फीड हो चुका है। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, ये जो कविताएं हमने बोली थी, ए बी सी डी, काखा गागा, तो जो हमने प्रैक्टिस किया वो हमारे न्यूरल पाथ इतने सेट हो चुके हैं कि हमें सोचना ही नहीं पड़ता है, वो हमारी हैबिट का पार्ट हो जाती है। तो Revision जो होती है वो न्यूरल हैबिट्स को डेवलप करती है। तो इस तरह से आपका दिमाग ईजीएस्ट वे में वो जाकर इंफॉर्मेशन उठा लेता है। हम जो काम बार बार करते हैं उसके इंप्रिंट्स हमारे होते चले जाते हैं। जैसे मान लीजिए आप सालों से चाय बना रहे हैं और बीच का कुछ साल ऐसा है आपने चाय बनाना छोड़ दिया, आप भूलोगे नहीं। आपने साइकिल चलाना सीखा, जब आप साइकिल चलाना सीख रहे थे तो आपको बार बार उस पर गिर रहे थे, बैलेंस आपका नहीं बन रहा था, लेकिन एक बार आपने साइकिल चलाना सीख लिया, आप स्कूल आते जाते हैं, कॉलेज आते जाते हैं, तो फिर क्या हुआ, अगर आप कुछ साल साइकिल ना चलाएं तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगी कि आप साइकिल चलाना भूल जाएं। आप देखेंगे अगर कुछ साल बाद भी आप साइकिल चलाते हैं तो आप आराम से साइकिल चला सकते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपको, आपने उस सीखने के दौरान प्रैक्टिस कर करके अपना न्यूरल पाथ डेवलप कर लिया। अब न्यूरल पाथ आपने डेवलप कर लिया तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको वहां पर बहुत ज्यादा बेनिफिट्स हमें देखने को मिलते हैं। सो ये क्या होता है, आपको भी अपनी पढ़ाई में, ये जो हम आते करते हैं, पढ़ाई भी एक आदत है, तो हमें अपनी पढ़ाई में Revision को इस तरह से एस्टैब्लिश करना होगा कि हमारा आउटपुट जो।